नमस्ते भारत आज बहुती महत्पूर्ण दिन है और चुकि हमने आज ही के दिन अपनी भारत यात्रा की सुरुवात की थी और आज लगबग एक साल दिन हो गए पुरे एक साल हो गए और उससे बड़ी उपलब्दी आज की रही है हमारी जिस कॉलेज में आपने पढ़ाई क मिले सभी आपके बात से प्रभावित हो तो दोस्तों हम मेरे पीछे आप मंच देख रहे हैं यह वही मंच है जिस पर कुछी देर बाद हमारा सम्मान होने वाला है पूरे स्टेज में बात्चित होने वाली है अब यह मेरा गुणगान नहीं करूंगा क्योंकि जो महत्पू जो पेपर देने हम अर्जेंट में हमें आना पड़ा हम घर नहीं गए जो आप लोगों से हमने प्रॉमिस किया था उसी के तहट पेपर देंगे और वापस से अपनी यात्रा सुरू करेंगे और यह कह सकते हैं सब कुछ भगवान की इच्छा होती है कि एक साल में जहां से आपने शुरुवाद की हाला कि हमने ओसंगाबाद में टीचर के रूप में शुरुवाद की थी वहां पर हम जहां पढ़ाते थे वहां पर आज स्टुटेंट के रूप में हमें सुरुवाद मिली वहां पर भी हमें मान सम्मान आशिरवाद मिला स्वागत हुआ उसी प्रक बिचे हुए है गदे उसी में योग होने वाला है उसमें से ही एक आसन हमारा होने वाला है और उस आसन में बैठ कर हम योग करने वाले हैं हो सकता है जो बहुत सालों से योग करवाने आने वाले टीचर हो वही योग करवा है लेकिन जो हमारी उपस्तिती रहने वाली बहुत म कोचनी दूइदा नहीं है कि जब लोग अपने बुरा पन को शार्जनीक तोर पर प्रतासित करते हैं, तो मैं अपनी अच्छाई को क्यूँ सार्जनीक तोर पर प्रतासित ना करूं इस कारण से मैं भी आप सोसल मीडिया पर यूटूब पर इंस्टा पर अपनी चीजे डालना शुरूब किया और अपनी बातों को रखना शुरूब किया है तो यह आप देख सकते सामने जो मंच है उसी पर हमारा भी वक्टब यो होने वाला है जो यहां के प्रचार जी है और प्रमुक जो गणमाने लोग है यहां पर बैट कर योग करने वाले है अपनी बाते रखने वाले है और उसके बाद यह जो स्थान आप देख रहे हैं यहां पर योग होने वाला है स्टूडेंट है टीचर है जो भी व्यक्ति है आज का जो महत्पुर्दीन है उसमें सहभागी होने वाला है आज के इस दिन के लिए वो सहभागी होने वाले है और आज का लाब उठने केवल आज के लिए नहीं यहां से वो कुछ ऐसी चीज़ें अर्जित करके जाएंगे जो उनको जीवन में काम आएगी अपने स्वास्क्रपती वे सजग रखने रहने का प्रयास करेंगे तो चलिए बिना कुछ ज़्यादा बाते किये हुए आपको हम आगे का कारिक्रमों में लेके जाते हैं इतनी बात मैंने कही वो आप आगे के वीडियो में देखेंगे तो बिलकुल सुरू से लाज तक के इस वीडियो को देखते रहे और ज़्यादा लोगों तक ये बात पहुंचा है कि इस प्रकार से अपना ही एक भाई अपना ही बंदू अपना ही दोश इस प्रकार से लोगों को जागरूप करने के लिए निकला है तो हमें भी किसे ना किसी रूप में राष्ट के लिए संस्कृति के लिए देश के लिए कुछ ना कुछ करते रहन चाहिए बिना किसी अपेक्षा के